है कि है Alogo sudo । आज हम हिंदी ग्रामरर का chapter 9 part 9 जिसका नाम है क्रिय ग्रिय क्रिय निन्ड वर्ब क्रिय का मतलब होता है क्यूंसी क्रिया कर रहे हैं यह मैं से कौन सा काम कर रहे हैं इस काम को ही क्रिय का आ जाता है तो चलिए हम लोग इसको पढ़ना स्टार्ट करते सबसे पहले हम इसकी परिभाषा पढ़ेंगे कि क्रिया की परिभाषा क्या होती है परिभाषा जो शब्द किसी कारे के करने या होने का बूत कराते हैं वे शब्द क्रिया कहलाते है जो शब्द किसी कारे के करने मतलब कारे मतलब कोई काम उसको करने या होने का पता चलता है जिससे हमें उसे क्या कहते हैं क्रिया कहते हैं दिये गए वाक्यों को देखिए बच्चे खेलते हैं माली पानी दे रहा है विद्यारती पढ़ते हैं राम ने शाम को पुस्तक दी, देखो, आपको four picture show हुए है, मतलब čार चितर दिखाए गए, इसमें बच्चे खेलते हैं, तो बच्चे कौन सा काम कर रहे हैं, खेलने का काम कर रहे हैं, माली पानी दे रहा है, माली क्या कर रहा है, पौधों को पानी दे रहा है, तो वो कौन सा पुस्तक देने का काम किया तो आपको यह चार चितर बताए गए है उपर दिये गए वाक्यों में खेलते हैं दे रहा है पढ़ते हैं दी आदी शब्द के द्वारा कारिके होने की अवस्था यस्तिति का बोध हो रहा है यही सभी शब्द क्रिया है क्रिया का क्या मतलब होता है कोई भी काम या कार्य क्रिया का और भी नाम है काम और कार्य मतलब कोई कार्य हो रहा है और कोई कर रहा है जब हमें यह पता पड़ता है तो उसको हम क्या कहते हैं लिंक कहते हैं तो बच्चे खेलते हैं बच्चे क्या काम कर रहे हैं, खेलने का काम कर रहे हैं, मतलब वो कौन सा कारे कर रहे हैं, खेलने का, तो इसमें क्रिया क्या हुई, खेलना, फिर माली पानी दे रहा है, माली क्या कर रहा है, पानी दे रहा है, तो वो कौन सा काम कर रहा है, पानी देने का काम कर रहा है, इसमे क्या किया देने का काम किया मतलब कोई भी चीज दी उसको चाहे पुस्तक हो कोई पैन भी दे सकता है कौपी भी दे सकता है तो राम ने कौन सा काम किया देने का काम किया मतलब उसने कौन से क्रिया की, देने की क्रिया की, तो दी, दी इसमें हो गया क्रिया शब्द, अब दीखे क्रिया के निमन दो भेदें, क्रिया के कितने भेद होते हैं, भेद याने प्रकार, मतलब क्रिया कितने प्रकार की होती हैं, या क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया के दो भेद होते है सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया इनके क्या-क्या नाम है अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया मतलब क्रिया कितने प्रकार की होती है क्रिया दो प्रकार की होती है पहला है अकर्मक और दूसरा सकर्मक तो student आपका चेप्टर यहीं खतम होता है इसमें आपको सबसे पहले क्रिया का अर्थ बताया गया है कि क्रिया क्या होती है क्रिया मतलब कोई भी कार्य या कोई भी काम अगर हम सरल शब्दों में बोलें तो काम या कार्य को ही क्रिया कहा जाता है और फिर इसकी हमने परिभाशा पड़ी कि किसी भी जो शब्द कोई काम के होने का है मतलब जिस शब्द से हमें किसी काम के होने का पता चलता है यह करने का पता चलता है उसे क्या कहते हैं क्रिया कहते हैं और आपको फिर मैंने कुछ उधारन दिये जैसे माली पानी दे रहा है विद्यार्थी पढ़ते हैं बच्चे खिलते हैं और राम ने शाम को पुस्तक दी इनमें आपको कौन सा शब्द क्रिया का बोथ करा रहा है वो बता दिया क्रिया मतलब जो वो काम कर रहा है उसको हम क्र क्रिया उसकी परिभाशा उसके भेद यह सब बताये गए हैं आपको इस समझ में आ गया होगा आपके चैप्टर यहीं खतम होता है स्टुडेंट इस चैप्टर की बुक की एक्सेसाइस में फिल करके आपको वाट्सप पे सैंड कर दूंगी और इसके क्वेस्चन अंसर करेंगे जिन्हें आपको हिंदी ग्रामर की कॉपी में नोट डाउन करना है थैंक्यू स्टूरेंट कर दो